Hi friends, welcome to my channel. बच्चों में अगर Covid19 इन्फेक्शन हो जाता है तो ऐसी सिचुएशन को कैसे हैंडल करना चाहिए, यही सवाल जब मैंने कुछ अपने नॉन पीडियाट्रिशियन से पूछा तो उन्होंने मुझे बताया कि स्पेशली जो ये सेकेंड वेव आ रही है उसके अंदर में Covid19 इन्फेक्शन बहुत सारे बच्चों में देखने को आ रहा है। लेकिन एक पॉजिटिव बात उन्होंने मुझे ये बताया कि जो सेट ऑफ मेडिकेशन एक वायरल इलनेस को ठीक करने के लिए दी जाती है बच्चों के अंदर में, same set of medication COVID-19 infected बच्चों को दी गई तो उनका रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। यानी कि मेडिकेशन देने से Covid19 इन्फेक्टेड बच्चों में अच्छा रिस्पॉन्स देखने को आता है और वो बहुत ही जल्दी रिकवर भी कर जाते हैं। पीडियाट्रिशियन का तो ये भी मानना था कि बच्चे 2 से 3 दिन के अंदर ही अच्छी तरह से रिकवर हो जाते हैं। दूसरी पॉजिटिव बात उन्होंने मुझे ये बताई कि जितने भी Covid19 इन्फेक्शन बच्चे आ रहे हैं, कहीं भी उनका सैचुरेशन बिलो 97 देखने को नहीं मिला। ये एक बहुत ही पॉजिटिव बात है, यानी कि बच्चों को ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ रही अगर उनके अंदर में Covid19 का इन्फेक्शन हो जाता है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात पीडियाट्रिशियंस ने मुझे ये बताई थी फ्रेंड्स कि जो ये बच्चे होते हैं, नोटी नोटी बच्चे होते हैं, इनकी जो इम्यूनिटी होती है वो काफ़ी रोबस्ट होती है, तो तीन, 2 से 3 दिन के अंदर में ये रिकवर कर जाते हैं। लेकिन बच्चे तो रिकवर कर जाते हैं, तो पेरेंट्स को ये लगता है कि जो कि प्राइमरी केयर गिवर होते हैं कि बच्चे बिल्कुल ठीक हो गए, इनके साथ हम नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं। आपको ये गलती नहीं करनी है, क्योंकि ये जो बच्चे होते हैं ये एक गुड कैरियर होते हैं कोरोना वायरस का, और इनके थ्रू ईजिली फैल सकता है दूसरे फैमिली मेम्बर्स को, खासकर एडल्ट्स को। और जो ओल्ड एज है, अगर उनके अंदर में ये Covid19 इन्फेक्शन हो जाता है इन बच्चों से, तो काफ़ी ज़्यादा एक सीरियस कंसर्न हो सकता है आपकी फैमिली में। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि, कि Covid19 का जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो 10 से लेकर 14 दिन तक होता है। तो अगर आपका बच्चा 2 से 3 दिन के अंदर में रिकवर कर जाता है तो आपको बिल्कुल भी ढिलाई नहीं बरतनी है। आपको जो होम आइसोलेशन की जो गाइडलाइन है 10 से लेकर 14 दिन तक उसको फॉलो करना है। आपको ये ध्यान रखना है कि आपका बच्चा बेशक से ठीक हो जाए, लेकिन वो मास्क पहने रखे, और जो प्राइमरी केयर गिवर है वो भी मास्क पहने रखे, ताकि इन एनी केस इन्फेक्शन बच्चे से बड़ों में ना फैल सके। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो यूजफुल लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। And if you want to support me then please subscribe my channel. Thank you friends. Hello बोलो सबको। हेलो, ओके, बाय बाय।